आज बारी है हैवी टेस्टिंग की, वो भी Mi 11x और Poco F3 GT के परफॉर्मेंस की, क्योंकि आप सभी को पता है कि ये दोनों फ़ोन काफ़ी आसपास आते हैं, क्योंकि इसका डिस्काउंट आने के बाद इसके टक्कर में आ चुका है और दोनों भाई एक ही साथ देखने को मिलता है Mi Y O S के वजह से। और Mi Y O S के जितने भी लवर्स हैं ना, वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि हम Mi 11x by करें या फिर हम बाई करें GT को, क्योंकि GT के साथ हमें मिलता है मीडियाटेक का 1200 प्रोसेसर, जो कि थोड़े बहुत यूजर्स को डाउट में डालता है। वहीं पर अगर ये स्नैपड्रैगन के साथ आता तो लोग आँख बंद करके इसे बाई कर सकते थे। बट इसके हैवी टेस्टिंग का मैंने एक ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो दे दिया था, लेकिन आज कंपेयर करेंगे कि हमारा स्नैपड्रैगन का 870 या मीडियाटेक का 1200 कितना ज़्यादा पावरफुल निकल के आता है और कौन सा है जो हमारा प्रोसेसर लॉन्ग टाइम के हैवी यूजेज के बाद डाउन हो जाता है, यानी परफॉर्मेंस को डाउन कर लेता है किस तरीके से, वो सब कुछ इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। और इससे रिलेटेड कन्फ्यूजन है तो आज की इस वीडियो में आपका सारा कन्फ्यूजन क्लियर होने वाला है, क्योंकि मैंने एक बार नहीं 7 टाइम जो टेस्टिंग किया है ताकि एक अच्छा सा रिजल्ट मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ और आपको प्रॉपर अंदाज़ा लग जाए। और अगर आप एक camera lovers plus hardware lovers यानी परफॉर्मेंस लवर्स भी हो तो कैमरा से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो दे दिया है दोनों का कि किसका कैमरा किस तरीके से काम करता है, और दोनों काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन निकल के आया है कैमरे के मामले में, दोनों एक दूसरे को काफ़ी अच्छा टक्कर दे रहा है। तो उसका वीडियो आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो चेक जरूर कर लेना। आज सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे हम परफॉर्मेंस की, तो चलते हैं वीडियो की ओर। और आपको बता दूं कि वीडियो थोड़ा डिले हो चुका है क्योंकि ये मैं थर्ड टाइम शूट कर रहा हूँ। पहले वाला video file by mistake delete हो गया था, इसलिए दोबारा मुझे ये रिकॉर्ड करना पड़ रहा है। तो प्लीज़ लाइक करिएगा वीडियो पसंद आए तो, और जीटी से रिलेटेड इन फ्यूचर भी आपको वीडियो चाहिए तो प्लीज़ channel को सब्सक्राइब जरूर करें। ये है दोनों का होम स्क्रीन और दोनों में मैंने 7 टाइम AnTuTu, CPU throttle और गीक बेंच को चेक किया है, जिससे हमें पता चल पाया कि हैवी टेस्टिंग में किस तरीके से परफॉर्मेंस है जो हमारा स्टेबल रहता है या फिर डाउनग्रेड होता है, और अलग अलग तरीके से टेस्ट किया है जिसकी वजह से आपको एक अच्छा सा अंदाज़ा लग जाएगा। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं एक नॉर्मल टेस्टिंग से, जहां पे आप देख पाओगे कि यह है हमारा सीपीयू थ्रोटल का रिजल्ट दोनों का। इस साइड में है मेरा Mi 11x जिस पे मैंने कवर डाल रखा है अभी, और यह है मेरे पास GT जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो। तो एक नॉर्मल टेस्टिंग पे हमें जो रिजल्ट देखने को मिला है ना वो है 76 का, जिसमें काफ़ी ज़्यादा थ्रोटल हुआ है और 15 मिनट तक मैंने पूरा रन भी किया है, जहाँ पे आप मिनिमम एवरेज और मैक्स को आप नज़र में डालते चलना कि क्या देखने को मिलता है। वहीं पे अगर हम अपने 870 Mi 11x की बात करें तो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है 92, जो कि फर्स्ट टाइम के टेस्टिंग के ऊपर है, और इसे भी मैंने 15 मिनट तक ही रन किया है। और इस फ़ोन के साथ कूलिंग सिस्टम उतना अच्छा नहीं दिखाई देता है, जबकि यहाँ पे कूलिंग सिस्टम काफ़ी अच्छा दिया गया है और इसका कुछ बेनिफिट भी आगे चल के आपको देखने को मिलेगा। तो ये फर्स्ट टाइम का है जिसमें लगता है कि ये उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है और ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और ये सेम रिजल्ट आपने बाकी अदर यूट्यूबर्स के वीडियोज में वॉच किया होगा कि इस तरीके से दिखाई देता है। बट एक नॉर्मल टेस्टिंग है और जब भी हम कोई भी गेम प्ले करते हैं अपने फ़ोन के अंदर तो इसके गेम स्पेस, गेम टर्बो की हेल्प से ही होता है। तो जो भी कस्टमाइजेशन और जो पावर मिलता है हमारे गेमिंग वाले एप्लीकेशंस वगैरह को, वो सब कुछ इसके गेम टर्बो की वजह से ही देखने को मिलता है। और एक गेमिंग रोब का फ़ोन है तो इसमें एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन वगैरह भी दिया गया है, जिससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी एक वीडियो दे दिया है। तो इस बार मैंने सोचा कि जब भी हम कोई भी हैवी टास्क परफॉर्म करते हैं, गेमिंग हो या कोई अदर एप्लीकेशन, तो वो हमारे गेम टर्बो से होता है, तो क्यों ना इसे भी गेम टर्बो के अंदर ऐड कर दिया जाए ताकि यहाँ पे रियल परफॉर्मेंस जो है पता चल पाए कि हाँ ये किस तरीके से वर्क करता है। तो इसे मैंने जो गेम टर्बो के अंदर ऐड कर दिया और उसके बाद जब मैं इसे चेक करता हूँ तो आप देखोगे कि किस तरीके से हमें रिजल्ट देखने को मिलता है। तो आप देखोगे यहाँ पे जो रिजल्ट काफ़ी बेकार था 76 का, ये 92 पे पहुंच चुका है और मिनिमम एवरेज और यहाँ पे आप मैक्स भी देख सकते हो। और 15 मिनट तक रन किया गया है और बैटरी यहाँ पे 55 देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा। यहाँ पे अब इसका रियल परफॉर्मेंस निकल के आ जाता है, जो कि हमारा मीडियाटेक का 1200 है। और वहीं पे हम बात करें हमारे Mi 11x की, तो यहाँ पे आप देखोगे इसे भी मैंने सेम गेम टर्बो के अंदर ऐड कर दिया, क्योंकि विदाउट गेम टर्बो के ये 92 का स्कोर कर रहा था। बट जैसे मैं इसे गेम टर्बो के अंदर ऐड करता हूँ, हमारा जो स्नैपड्रैगन है ये बेचारा पागल हो जाता है, कहता है कि भाई मुझे किसी की सपोर्ट की जरूरत नहीं है, मुझे बाहर निकाल, मैं बाहर ही अच्छे तरीके से परफॉर्म करूँगा, अंदर मैं परफॉर्म नहीं करने वाला। यानी इसका रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा डाउन देखने को मिलता है और काफ़ी ज़्यादा टोटल देखने को मिलता है। तो इसे मैं क्या करता हूँ कि इसे बाहर निकाल देता हूँ गेम टर्बो से। उसके बाद ये वापस अपने स्कोर पर पहुँच जाता है जो कि 90 है, और बीच बीच में थोड़ा बहुत टोटल भी हुआ है, जहाँ पे आप मिनिमम एवरेज वगैरह देख सकते हो जो कि इस तरीके से निकल के आता है। और अब यहाँ पे साइड बाई साइड आप चेकआउट कर पाए किस तरीके से रिजल्ट दिखाई देता है। यहाँ पे 32 बैटरी और यहाँ पे 17 है और सब में 15 मिनट तक ही रन किया गया है। यहाँ पे 94 देखने को मिला और यहाँ पे 90। फिर से चेक करते हैं तो ये हल्का सा ड्रॉप हो गया 1%, तो ये 89 जा चुका है। और यहाँ पे है जो हल्का सा ये भी ड्रॉप हुआ है जिसमें 4% है, तो ये 90 जा चुका है। फिर से जब चेक करते हैं तो ये देख सकते हो स्टार्टिंग पे थ्रोटल कर रहा था, जो कि मैंने स्क्रीनशॉट लिया है, बाकी जाके आगे स्टेबल हो जाता है। तो यहाँ पे आपको दिखाई देता है 93, इसने थोड़ा सा फिर से अप कर लिया खुद को। और यहाँ पे आप देखोगे कि बैटरी काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गया था 15%, जिसकी वजह से थ्रोटल काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला। तो ये कोई सा भी फ़ोन हो जब बैटरी डाउन होता है तो सीपीयू थोड़ा बहुत थ्रोटल करता है, गेम प्ले उतना अच्छा नहीं हो पाता। सेम चीज़ें यहाँ पे भी देखने को हमें मिल जाता है। तो इसे मैंने दोबारा चार्ज किया और चार्ज कंप्लीट हो जाने के बाद जब मैं इसे चेक करता हूँ ये फिर से 94 पे पहुँच जाता है और देख सकते हो आप सब कुछ किस तरीके से दिखाई दे रहा है, मिनिमम एवरेज और मैक्स वगैरह। तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें देखने को मिलता है 870 की ओर से। उसके बाद फिर से चेक करते हैं दोनों को, तो यहाँ पे 93 देखने को मिलता है और यहाँ पे भी 93 देखने को मिलता है। इसमें हल्का सा टोटल हुआ है जो कि आप मिनिमम देख सकते हो और यहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छा खासा रिजल्ट देखने को मिलता है। जबकि यहाँ पे हमारा जो जीटी है सभी टेस्टिंग हमारे गेम टर्बो के अंदर रखने के बाद की गई है और यहाँ पे विदाउट गेम टर्बो के अंदर रखने के बाद की गई है, क्योंकि भाई Mi 11x में गेम टर्बो में ऐड करते ही थ्रोटल करने लग जाता है, जबकि बाहर अच्छे तरीके से काम कर रहा है। उसके बाद फिर से चेक करते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है 93 और यहाँ पे 85। इस बार इसने थोड़ा सा कम कर दिया है और टोटल भी काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिल गया है, बट फाइनल रिजल्ट काफ़ी अच्छा निकल के आता है। तो ये टोटल टेस्टिंग दोनों के डिवाइस की हो जाती है, जहाँ पे आप देखोगे कि ये काफ़ी कांस्टेंट स्पीड रखता है गेम टर्बो के अंदर ऐड करने के बाद, और यहाँ पे कांस्टेंट स्पीड नहीं रखता। ये आपने रिजल्ट देखा सीपीयू थ्रोटल का, लेकिन इसके बाद अंटूटू और गीकबेंच किस तरीके से काम करता है उसके ऊपर भी नजर डाल लेते हैं और मैं अपना सारा कंक्लूजन भी आपको बताऊंगा कि मुझे क्या लगता है, और आप भी अपना ओपिनियन है जो शेयर करना कमेंट बॉक्स में कि आपको क्या लगता है। अगर आपको किसी एक को पिक करना होगा तो आप किसे पिक करोगे, लेकिन वीडियो को पूरा लास्ट तक आप वॉच जरूर करना। यहाँ पे आप देख पाओगे Mi 11x में 66 का रिजल्ट देखने को मिलता है और यहाँ पे 57 का, और दोनों की बैटरी हमें देखने को मिलता है यहाँ पे 80 है और यहाँ पे 82 देखने को मिलता है। और यहाँ पे कूलिंग सिस्टम है जिसकी वजह से यहाँ पे हीटिंग है जो 2.5 है और बैटरी ड्रॉप 5% का है। और यहाँ पे कूलिंग सिस्टम ना होने की वजह से ये 7% गया है हीटिंग और 4% का बैटरी ड्रॉप देखने को मिलता है। फिर से दोबारा चेक करते हैं दोनों को, तो यहाँ पे स्कोर थोड़ा सा ज़्यादा हो गया और यहाँ पे भी थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है और बैटरी है जो दोनों का 77 आ चुका है, यानी ये 2% ज़्यादा था, फिर भी बैटरी इसने ज़्यादा ड्रॉप कर लिया है और पहुंच गया यहाँ पे हमारे इसके पास में। और इसने हीटिंग को थोड़ा सा मैनेज किया है जो कि 3.8 है और 3% का बैटरी ड्रॉप, और इस बार इसका हीटिंग थोड़ा सा बढ़ गया है और 4% का बैटरी ड्रॉप भी देखने को मिला है। दोबारा चेक करते हैं तो यहाँ पे ये फिर से थोड़ा सा अप गया है स्कोर के नंबर के मामले में और बैटरी आ गया है 74 का, और इसने फिर से सेम हीटिंग दिखाया है और सेम बैटरी ड्रॉप। और यहाँ पे इसका थोड़ा सा हीटिंग बढ़ा है और बैटरी सेम है और इसका बैटरी है जो 72 भी आ चुका है। और अभी तक स्कोर काफ़ी हद तक सेम देखने को मिल रहा है, ज़्यादा अपग्रेड या डाउन नहीं हो रहा। अब इस बार इसने हल्का सा डाउन कर लिया है क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा हीट देखने को मिला और battery drop same to same देखने को मिला है और इसने सेम रखा है और इसने हीटिंग को मैनेज किया और बैटरी सेम देखने को मिलता है, जबकि यहाँ पे बैटरी परसेंटेज 70 आ चुका है और यहाँ पे 68 आ चुका है, यानी इस बार ये 2% का फिर पीछे जा चुका है जैसे कि स्टार्टिंग पे था, और यहाँ पे ये खुद को फिर से मैनेज कर लिया है। आगे फिर से चेक करते हैं तो ये फिर से थोड़ा सा अप गया है और इस बार इसने भी खुद को थोड़ा सा अप कर लिया है जो कि डाउन हुआ था। बैटरी 65 आ चुका है और यहाँ पे 66 है, तो फिर से 1% का डिफरेंट है जबकि स्टार्टिंग में 2% था। और यहाँ पे इसने हीटिंग को मैनेज किया है जो कि 1.3 है और 3 का बैटरी ड्रॉप, यानी बैटरी ड्रॉप ही कम किया है। और यहाँ पे इसने हीटिंग को फिर से मैनेज कर लिया है क्योंकि कूलिंग सिस्टम है और 4% का सिमिलर बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है। नेक्स्ट की बात करें तो यहाँ पे फिर से स्कोर सेम देखने को मिलता है दोनों के अंदर, लेकिन यहाँ पे बैटरी आपको 61 और यहाँ पे 62 यानी 1% का डिफरेंट। और यहाँ पे इसने हीटिंग को मैनेज किया और सेम बैटरी ड्रॉप, और इसने भी हीटिंग को मैनेज किया है और सेम बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है। हाँ, 6 टाइम का ही यहाँ पे टेस्टिंग किया गया था इस मीडियाटेक वाले फ़ोन के अंदर, जबकि यहाँ पे मैंने 7 और 8 टाइम टेस्ट किया है और इसके बाद भी मुझे सेम रिजल्ट देखने को मिला है जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और यहाँ पे काफ़ी कॉन्स्टेंट स्पीड देखने को मिलता है, कोई भी यहाँ पे ह्यूज परफॉर्मेंस में डाउन नहीं देखने को मिला और इसने खुद को हीटिंग को काफ़ी अच्छे तरीके से मैनेज किया है आगे चल के, जबकि यहाँ पे हमें कोई कूलिंग सिस्टम देखने को नहीं मिलता और सिमिलर यहाँ पे हर जगह हमें बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है। तो काफ़ी अच्छे तरीके से खुद को बैलेंस कर ले रहा है और यहाँ पे ये मीडियाटेक भी खुद को बैलेंस कर ले रहा है, लेकिन कहीं कहीं पे थोड़ा बहुत है जो हमें हीटिंग में देखने को मिला। लेकिन नॉर्मल बेसिक टेस्टिंग के टाइम मुझे कोई ऐसा हीट यहाँ पे फील नहीं हुआ, जबकि यहाँ पे मुझे काफ़ी अच्छा खासा हीट फील हुआ था। तो इसका जो कूलिंग सिस्टम है काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रहा है और दोनों का सिमिलर ही रिजल्ट निकल के आता है, क्योंकि दोनों है जो अपने परफॉर्मेंस को कांस्टेंट रखा है, किसी ने डाउन नहीं किया है, बस वही थोड़ा सा बैटरी है जो ऊपर नीचे हमें देखने को मिला है। अनटूटू तो हो गया, अब बारी है हमारे गीक बेंच का कि गीक बेंच किस तरीके से परफॉर्म करता है। अगर हम इसे बार बार चेक करते हैं तो परफॉर्मेंस में डाउन देखने को मिलता है दोनों के अंदर, किसी एक के अंदर या फिर नहीं।
तो आप यहाँ पे देखोगे Mi 11x के अंदर अनटू का स्कोर काफ़ी कम देखने को मिलता है अगर कंपेयर करें GT से, तो GT ने काफ़ी अच्छा खासा स्कोर गेन किया है। और जबकि यहाँ पे मैक्स के अंदर 15% बैटरी है मिक्स के अंदर, जबकि Mi 11x के अंदर 15% का बैटरी है और हमारे GT के अंदर 5% का बैटरी देखने को मिलता है, फिर भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाई देता है। अगर नेक्स्ट दोबारा चेक करते हैं तो इस बार इसने खुद को थोड़ा सा सही किया है, थोड़ा सा अप देखने को मिला है स्कोर और यहाँ पे थोड़ा सा डाउन देखने को मिला है और बैटरी फोर आ चुका है और इसका फोर्टीन आ चुका है। दोबारा फिर से चेक करते हैं तो आप देखो इसका थोड़ा सा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है और ये थोड़ा सा ऊपर नीचे अभी हो रहा है और बैटरी दो परसेंट है और यहाँ पे बैटरी जो थर्टीन परसेंट आ चुका है। फिर से चेक करते हैं तो इसका स्कोर थोड़ा सा इंप्रूव हो गया है सिंगल कोर का और ये हर बार इंप्रूव कर रहा है खुद को और बैटरी ट्वेल्व परसेंट और ये वन परसेंट आ चुका है, यानी ये खत्म होने वाला है। तो इसके बाद ये फ़ोन ऑफ हो गया था और उसके बाद मैंने सिर्फ कंप्लीट चार्ज किया है। और यहाँ पे भी आप देखोगे कि ये टेन परसेंट आ चुका है और इसका रिजल्ट थोड़ा सा इंप्रूव ही हो रहा है, डाउन नहीं हो रहा है। और फिर से दोबारा चेक करता हूँ तो फिर से इसका इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है और फाइव परसेंट का बैटरी आ चुका है। उसके बाद जो नेक्स्ट टेस्टिंग मैंने किया तो इसका बैटरी खत्म हो चुका था और ये भी ऑफ हो चुका था। तो दोबारा मैंने चार्ज किया है 99 आप देख सकते हो। उसका जो रिजल्ट देखने को मिला ना फुल कंप्लीट चार्ज होने के बाद काफ़ी अच्छा खासा है, जैसा कि GT के अंदर हमें स्टार्टिंग पे देखने को मिला था। तो ये भी तो इसकी बैटरी मैंने फुल कर दी और जब मैं इसे दोबारा चेक करता हूँ तो इसका रिजल्ट काफ़ी कम देखने को मिला है। जिस तरीके से इसका स्टार्टिंग में रिजल्ट था, इसका फुल चार्ज के बाद रिजल्ट देखने को मिला है। तो हमारा जो स्नैपड्रैगन है ये बैटरी कंप्लीट होने के बाद काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, यानी स्कोर काफ़ी अच्छा करता है, जबकि यहाँ पे कंप्लीट होने के बाद ये उतना अच्छा नहीं करता। अगेन आते हैं फिर से, तो यहाँ पे आप देखोगे फिर से इसमें डाउन ही देखने को मिला है, खुद को थोड़ा सा अपग्रेड किया है, लेकिन जो रिजल्ट हमें फर्स्ट टाइम देखने को मिला था ना काफ़ी अच्छा खासा, वो रिजल्ट हमें है जो यहाँ पे लास्ट टाइम देखने को मिलता है। यानी हैवी टेस्टिंग के बाद ये खुद को बैलेंस करते जाता है और परफॉर्मेंस को थोड़ा सा अपग्रेड करता जाता है, जबकि ये है जो कभी-कभी ऊपर जाता है और कभी-कभी नीचे जाता है। जबकि हमारा जो मीडियाटेक है ये थोड़ा सा परफॉर्मेंस को अप एंड डाउन कर रहा था, तो थोड़ा सा यहाँ पे कमी सा फील हुआ कि ये परफॉर्मेंस को थोड़ा ऊपर नीचे करता है बेंच को टेस्टिंग के टाइम पे, जबकि यहाँ पे हमारा है जो शुरू में डाउन रहता है, लेकिन कुछ टाइम के बाद ये काफ़ी स्टेबल हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करने लग जाता है। तो आपने यहाँ पे देख लिया कि दोनों फ़ोन किस तरीके से बिहेव करते हैं और किस तरीके से हमें स्कोर के अंदर काफ़ी इंप्रूवमेंट और डाउनग्रेड देखने को मिलता है। तो हमारा जो मीडियाटेक है इसे थोड़ा सा पावर देना पड़ता है इसके गेम टर्बो के सपोर्ट के हेल्प से, तब जाके ये काफ़ी अच्छा खासा रिजल्ट देता है, जो कि अनबिलीवेबल टाइप का है, बिल्कुल ही सेम स्कोर देखने को मिलता है। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे कोई कमी मुझे देखने को नहीं मिला। वहीं पे हम अपने स्नैपड्रैगन की बात करें तो ये भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है और इसे किसी भी सपोर्ट की जरूरत नहीं है, गेम टर्बो में ऐड करने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि ऐड करने के बाद ये थोड़ा सा डाउन चला गया था, लेकिन थोड़ा सा इसमें कमी देखने को मिला सीपीयू थ्रोटल का, जबकि यहाँ पे ऐसा कोई कमी देखने को नहीं मिला। लेकिन अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो थोड़ा ज़्यादा हाई स्कोर कर रहा है और थोड़ा सा डाउन स्कोर कर रहा है, लेकिन डेली लाइफ में मुझे कोई भी अंतर देखने को नहीं मिला दोनों के अंदर। तो उम्मीद करता हूँ कि अगर आप कंफ्यूज थे मीडियाटेक को पिक करने की वजह से, तो यहाँ पे ये कंफ्यूजन दूर हो गया होगा।
क्योंकि परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा लाजवाब देखने को मिलता है और स्पेशली गेमिंग के बटन भी देखने को मिलते हैं। तो अगर आप एक गेमर्स हो और परफॉर्मेंस के मामले में इसे बाई करना चाहते हो तो ईजी से आप बाई कर सकते हो। लेकिन आपके पास कुछ एक्स्ट्रा है या फिर आपको कहीं ऑफर दिखाई देता है अमेजन पे एक्सचेंज ऑफर वगैरह या फिर कार्ड ऑफर का, और ये आपको काफ़ी अच्छे प्राइस भी मिल जाता है, तो आप इसके साथ भी जा सकते हो क्योंकि ये स्नैपड्रैगन का है, काफ़ी बेटर निकल के आता है और लॉन्ग टाइम के बाद आपको कस्टम रोम वगैरह का भी सपोर्ट मिल जाएगा। जबकि यहाँ पे जीटी में कस्टम रोम अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा, बट इन फ्यूचर आता है तो इनसे रिलेटेड आपको वीडियो देखने को मिलता रहेगा। आपका क्या है ओपिनियन, आप किसे पिक करना चाहोगे इन दोनों में से, आप कमेंट करके जरूर बताना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए सिर्फ बाय बाय।